Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं ईशा भार्गव और आप देखना शुरू कर चुके हैं प्राइम इंटरनेशनल। तो शुरुआत करते हैं दुनिया भर की ताजा खबरों के साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शंघाई सहयोग संगठन शिखर सम्मेलन में पहुंच चुके हैं। यहां उज्बेकिस्तान के राष्ट्रपति शौकत मिर्जियोयेव ने पीएम मोदी का जोरदार स्वागत किया, जिसके बाद एससीओ समिट के तहत होने वाली बैठक में पीएम मोदी ने भाग लिया। वहीं इस बैठक में कई अहम मुद्दों पर भी चर्चा हुई। पाकिस्तान पीएम शहबाज शरीफ को एक बार फिर से इंटरनेशनल मंच पर शर्मसार होना पड़ा। दरअसल एससीओ मीटिंग से पहले पाकिस्तान के पीएम शहबाज शरीफ की रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के साथ मीटिंग चल रही थी, जिसके बाद पुतिन ने रूसी में अपनी बात कही, जिसके बाद पाकिस्तान पीएम को पता चला कि ट्रांसलेटर तो चल ही नहीं रहा, जिसके बाद पुतिन की भी हंसी रुक नहीं पाई। काफी देर तक पाकिस्तान पीएम का ट्रांसलेटर टूल काम ही नहीं किया। इंटरनेट से जुड़े स्मार्ट उपकरण और साइबर सुरक्षा को लेकर यूरोपीय संघ अब और भी सख्त होने जा रहा है। बता दें कि यूरोपीय संघ की कार्यकारी शाखा ने एक नए कानून का प्रस्ताव रखा है। वहीं ये नियम निर्माताओं को सुनिश्चित करने के लिए मजबूर करेंगे कि इंटरनेट से जुड़े उपकरण साइबर सुरक्षा मानकों को पूरा करते रहें। एलिजाबेथ क्वीन के ताबूत के पास खड़ा बुजुर्ग रॉयल गार्ड गिर गया। दरअसल पूरा मामला वेस्टमिंस्टर हॉल का है, जहां क्वीन का ताबूत है, जिसके चलते अब हर 20 मिनट में गार्ड्स की ड्यूटी चेंज हो रही है। बता दें कि क्वीन एलिजाबेथ का ताबूत लंदन के वेस्टमिंस्टर हॉल में पहुंच गया है, जहां लोग अगले दिन यानी महारानी के अंतिम दर्शन कर सकेंगे। इटली के जिनोवा शहर में अचानक आए तूफान की वजह से एक पुल का हिस्सा ढह गया, जिसमें 30 लोगों की मौत हुई है। देश के उप परिवहन मंत्री एडोराडो रिक्सी ने 30 लोगों की मौत की पुष्टि की है। उन्होंने कहा कि मरने वालों की संख्या बढ़ सकती है। ए टेन फ्रीवे का बड़ा हिस्सा उत्तरी बंदरगाह नगरी में रेलवे लाइन पर गिर गया। बता दें कि कुछ वर्षों में इटली में ये सबसे बड़ी पुल गिरने की घटना है। पाकिस्तान के पूर्व पीएम इमरान खान ने देश की जनता को संबोधित करते हुए कहा कि 100 रुपए में 1 लीटर आटा। वहीं इसे लेकर इमरान खान को सोशल मीडिया पर जमकर ट्रोल किया जा रहा है। हाल ही में इमरान खान ने अपने सोशल मीडिया पर एक वीडियो अपलोड किया, जिसमें वह पाकिस्तानी लोगों के समूह को संबोधित कर रहे थे और उन्होंने कुछ ऐसा ही कहा जो पूरी दुनिया के लिए बड़ी हंसी का विषय बन गया। उज्बेकिस्तान के समरकंद में शंघाई सहयोग संगठन शिखर सम्मेलन शुरू हो गया है। वहीं इस सम्मेलन में रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन और चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने मुलाकात की। यूक्रेन शुरू होने के बाद जिनपिंग और पुतिन की ये पहली फेस टू फेस बैठक है। बता दें कि चीन और ताइवान से जुड़े तनाव पर जिनपिंग को पुतिन का समर्थन मिला है। रूस के व्लादिमीर पुतिन ने कहा कि रूस एक चीन नीति का समर्थन करता है। रूसी सेना ने यूक्रेनी राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की के गृहनगर क्रीवी री के पास इन्हालेतुस नदी पर बने एक बांध को आठ क्रूज मिसाइलों से उड़ा दिया, जिसके चलते शहर के बड़े हिस्से में बाढ़ का पानी लोगों के घर में घुस गया। वहीं अब शहर के निवासियों को बाहर निकाला जा रहा है। स्वीडन की प्रधानमंत्री मैगडेलेना एंडरसन ने दक्षिणपंथी समूह के देश की संसद में सामान्य बहुमत हासिल करने के बाद अपने पद से इस्तीफा दे दिया। वहीं एंडरसन ने स्वीडन की तीन सौ उनचास सीटों वाली रिक्सडेग के अध्यक्ष एंड्रियास नॉर्सेल ने से मुलाकात की और उन्हें अपने इस्तीफे के बारे में औपचारिक सूचना दी। नई सरकार बनने तक एंडरसन कार्यवाहक प्रधानमंत्री बनी रहेंगी। पाकिस्तान में आई बाढ़ ने जबरदस्त तबाही मचाई है। यहाँ कृषि भूमि कारोबार, शहरी कृषि क्षेत्र, जुड़ी सड़कों के साथ अर्थव्यवस्था को काफी नुकसान पहुंचा है। इस बीच पाकिस्तान की खस्ता हालत पर पीएम शहबाज शरीफ का दर्द छलक पड़ा है। उन्होंने कहा कि देश की अर्थव्यवस्था को लेकर मिश्र देश भी पाकिस्तान को भीख मांगने वाले के रूप में देखने लगे हैं। प्राइम इंटरनेशनल में बस इतना ही। देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख।